एक बार की बात है, एक बहुत बड़ी आर्ट गैलरी ने एक कॉंटेस्ट टिकलियर किया उसमें उन्होंने अनाउंस किया कि जो भी पेंटर पीस को डिपिक करने वाली वर्ल्ड की सबसे अच्छी पेंटिंग बनाएगा, उसको 10 मिलियन डॉलर का इनाम मिलेगा ये बात पूरी दुनिया में फैल गई और पूरी दुनिया से हजारों पेंटर्स ने अपनी अपनी पेंटिंग भेजी उस कॉंटेस्ट में पाटिस्पेट करने के लिए उन हजारों पेंटिंग्स में से जो इस कॉंटेस्स के जजिस थे उन्होंने फाइनली सौ पेंटिंग्स को शॉटलिस्स किया और उन सौ पेंटिंग्स के एक एक एक्जिबीशन लगाई उस एक्जिबीशन में इन सारे पेंटर्स को तो इन्वाइट किया ही किया साथ ही साथ मीडिया वाले भी बैठे होए थे और मीडिया वालों के साथ हजारों लोगों की भीड भी जमा थी क्योंकि प्राइज अमाउंट इतना बड़ा था तो सबका इंटरस्ट था ये जानने में कि कौन जीतेगा कि वो पेंटिंग कैसी होगी और कौन वो पेंटर होगा जिसको इतना बड़ा माउंट मिलेगा फाइनलि वो दिन आही गया वहाँ पर सारी ही पेंटिंग्स देखने लाइक थी और एक से बढ़कर एक थी उसमें से कुछ पेंटिंग थी जहाँ पर सबसे ज्यादा भीड थी जैसे एक पेंटिंग थी जहाँ पर एक बिल्कुल साफ पानी की नदी भेह रही थी जिसके पीछे कुछ पहाड थे उसके ओपर बर्ब चमी हुई थी और पीछे से सनराइस हो रहा था एक और पेंटिंग थी जहाँ पर पेंटर ने पीस को डिपिक किया था फुल मून नाइट के थुरू यानि कि एक बिल्कुल पीसफुल लेक थी जिसका पानी बिल्कुल स्टिल था इतना स्टिल कि उसके अंदर आप रिफ्लेक्शन देख सकते थे आस पास में जो भी कुछ था उसका बिल्कुल एक मिरर की तरह है और बिल्कुल डाक आस्मान में कुछ तारे चमक रहे थे और एक चांद चमक रहा था उसके अलावा एक पेंटिंग थी जिसमें बिल्कुल सफेद बादल थे नीला आस्मान था और बिल्कुल हरी-हरी घास थी यानि कि सारी ही पेंटिंग्स ऐसी जिसको देख करके ही मन शान्त हो जाए तो कॉंटेस्ट बहुत ही टफ था व्योंकि सारी पेंटिंग्स एक से भढ़कर एक थी तो जजिस के लिए शॉटलिस करना कि कौन सी पेंटिंग बैस है लेकिन वो मुमेंट आ ही गया जब जजिस ने अपना माइंड मेकप कर लिया और एक पेंटिंग को इन सारी पेंटिंग्स में से सिलेक कर लिया और उस पेंटिंग को एक बड़ी से कुर्टेन के पीछे रग दिया सामने वो सारे पेंटिंग को देखा तो सब हैरान रह गए सब एक दूसरे की शकल देखने लगे किसी को कुछ समय नहीं आ रहा था कि एक्चुल में हो क्या रहा है क्योंकि वो पेंटिंग जो वहाँ पर दिख रही थी वो दूर दूर तक शान्ती को डिपिक्ट नहीं कर रही थी तो सबको लगा कि शयद उस आर्ट गैलरी से कोई गलती हुई है या जजिस से कोई गलती हुई है और किसी गलत पेंटिंग को वहाँ पर रख दिया है तो कुछ पेंटर्स एक साथ गए जाकर कि उस आर्ट गैलरी के उनर से मिले और जा करके उससे पूछा कि क्या ये कोई गलती है, गलती से कहीं कोई गलत मेंटिंग तो आपने वहाँ पे नहीं रख दी है तो आर्ट गैलरी वाला थोड़ा सा मुस्कुराया और बोला नहीं ये पेंटिंग बिल्कु ठीक है जजिस ने इसी पेंटिंग को सिलेक किया है और यही पेंटिंग आज की बिनर है सारे पेंटर्स ये जवाब सुन करके गुस्से से भर गए और सबने मिल करके रिवोल्ट कर दिया और ये देख करके सारे मीडिया वाले अपनी अपनी जगे से खड़े हुए और भागते हुए गए उस आर्ट गैलरी के ओनर के पास में और अपने माइक सुनके मूग के आगे कर दिये तो अगेन वो आर्ट गैलरी का जो उनर था वो हलका सा मुस्कराया और उसने कहा कि मुझे कुछ बोलने से पहले एक बार इस पेंटिंग को आप लोग ध्यान से देखिए थोड़ा पास से देखिए शायद आपको कुछ ऐसा नजर आए जो दूर से नजर नहीं आ रहा है क्यो अगेन पर एक आदमी खड़ा हुआ है ध्यान से जा करके देखिए वो जो आदमी खड़ा हुआ है और बाहर देख रहा है उस घर से उसके चहरे पर कोई डर नहीं है बलके खलकी सी मुस्कान है एक ठहराव है एक सुकून है और यही है शांती का असली मतलब यानि कि शांती का मतलब यह नहीं है कि हमारे बाहर सब कुछ शांत है और फिर हम शांत है क्योंकि वो टेंप्ररी है असली शांती का मतलब यह है कि हमारे बाहर चाहे जो कुछ भी हो रहा हो हम अंदर से पूरी तरह से शांत है हमारा मन शांत है क्योंकि जिसका मन शांत नहीं है उसको चाहे आप कितनी भी सुन्दर से सुन्दर जगे पर ले जा करके बिठा दो वो वहाँ पर भी जा करके दुखी ही रहेगा लेकिन दूसरी तरफ से जिसका मन शान्त है उसके बाहर चाहे कुछ भी हो रहा हो चाहे मौसम कैसा भी हो चाहे उसके आस पास में सब कुछ तहस नहस हो रहा हो तुफान हो लेकिन वो अंदर से बिलकुल शान्त रहेगा और यही है शान्ती का असली मतलब